गुड मॉर्निंग बच्चों।
गुड मॉर्निंग सर.
आज हम करेंगे आपकी तीसरी कक्षा का EVS का फ़र्स्ट जो लेसन है, ठीक है, बात परिवारों की। आशा तीसरी कक्षा में पढ़ती है। कौन सी कक्षा में पढ़ती है?
तीसरी।
कौन पढ़ती है?
आशा।
उसके परिवार में माँ, पिताजी व एक छोटी बहन है। कितने सदस्य उसके परिवार में?
चार।
कौन कौन से?
माता पिता छोटी बहन।
हम्म हम्म और?
आशा।
और खुद आशा है ना? तो कितने सदस्य हुए उसके परिवार में?
चार।
चार। उसकी सहेली शिवानी ने बताया कि उसके परिवार में दादा दादी, मम्मी पापा, चाचा चाची, एक बहन और एक भाई है। कौन कौन है? शिवानी के परिवार में कौन कौन है?
दादा दादी
मम्मी पापा चाचा चाची एक बहन एक भाई।
हम्म हम्म हम्म। और एक भाई। तो कुल मिलाकर जो शिवानी है, शिवानी के परिवार में जो सदस्य है उनकी संख्या कितनी है? काउंट करो। एक, दो, तीन,
एक दो
चार पाँच
चार, पाँच, छ, सात, आठ और कितने हैं?
छः सात
एक ये रहेगी नौ। तो शिवानी के परिवार में कितने सदस्य हैं?
नौ।
नौ सदस्य हैं। और आशा के परिवार में कितने सदस्य हैं?
चार।
चार। तो किसके परिवार के सदस्यों की संख्या ज़्यादा है?
शिवानी।
शिवानी के। तो इसमें से छोटा परिवार किसका है?
आशा।
और बड़ा परिवार किसका हुआ?
शिवानी का।
शिवानी का। तो आपके परिवार में कौन कौन है?
मम्मी
मम्मी पापा दादा दादी
हम्म हम्म बहन और
बहन भाई।
भाई।
भाई। तो आपका परिवार छोटा है या बड़ा है?
छोटा।
अच्छा बच्चों, जो ये आपको चित्र दिखाई दे रहे हैं, एक तरफ़ है आशा का परिवार और दूसरी तरफ़ है शिवानी का परिवार। दिखाई दे रहा है ना?
यस सर.
तो अब चित्रों को देखो और लिखो। यहाँ पर जो प्रश्न है, आशा के परिवार में कौन कौन है? चित्र दिखाई दे रहा है?
यस सर.
बताओ आशा के परिवार में कौन कौन है?
माता
माता पिता
हम्म
भाई बहन।
यस, तो माँ, पिताजी व एक छोटी बहन। ठीक है, नहीं, वो तो नहीं बहन तो
चाचा चाची बहन।
माँ, पिताजी व एक छोटी बहन। ठीक है, अगला प्रश्न है, शिवानी के परिवार में ऐसे कौन से सदस्य हैं जो आशा के परिवार में नहीं है?
दादा
हम्म हम्म।
दादी चाचा चाची भाई।
चाचा चाची।
यस, जो आशा के परिवार में नहीं है और वो शिवानी के परिवार में है, वो है दादा दादी, चाचा चाची व एक भाई। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। आशा आज बहुत खुश है। कौन खुश है?
आशा।
वह अपने परिवार के साथ गांव में दिवाली मनाने जा रही है। क्या करने जा रही है?
दिवाली मनाने।
और कहाँ जा रही है?
गांव।
तो इसका मतलब आशा अब कहाँ पे रह रही है? तो क्योंकि दिवाली मनाने गांव में जा रही है ना वो, तो इसका मतलब वो अभी शहर में रह रही है। गांव में उसके दादा दादी, ताऊ ताई व उनका बेटा वैभव और बेटी मोना रहते हैं। किसके ताऊ ताई दादा दादी गांव में रहते हैं?
आशा।
और चित्र में तो आशा के दादा दादी नहीं रहते थे ना, चित्र में नहीं दिखाई दे रहे थे ना, ठीक है।
नो।
लेकिन उसके भी दादा दादी हैं और ताऊ ताई भी हैं, और उनके ताऊ जी का बेटा जिनका नाम क्या है? वैभव, और बेटी का नाम क्या है?
मोना।
मोना। वो सब कहाँ रहते हैं? गांव में।
गांव में।
ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो उनके ताऊ जी का परिवार है, उनके दादा का जो, जो दूसरा बेटा है, बड़ा बेटा, उनको हम क्या बोलते हैं? ताऊ। अपने पापा से बड़ा जो होता है उसको क्या बोलते हैं हम? ताऊ जी। ठीक है, तो उनका ताऊ और उनकी ताई जी वो गांव में रहते हैं, उनका भी, उनका बेटा और बेटी वो भी गांव में रहते हैं और उनके साथ उनके दादा दादी रहते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, वो है एक बड़ा परिवार, है ना। और आशा का परिवार कितना था? वो छोटा परिवार था जो शहर में रह रहा था, है ना। आशा का परिवार जब गांव पहुंचा तो सब खुश हुए, सभी ने बड़ों के पैर छुए। क्या किया?
बड़ों के पैर छुए,
है ना। हमें अपनों से जो बड़े होते हैं उनके हमेशा पैर छूने चाहिए, उनसे आशीर्वाद लेना चाहिए, करना चाहिए ना।
यस।
यस। आशा को दादी ने प्यार से गले लगाया और कहा, मेरी प्यारी बेबी, मैं तो तुमसे बहुत दिनों बाद मिल रही हूँ। तो इस जो कहानी में जो ये बताई है आशा की कहानी कि किस प्रकार आशा अपने गांव में त्योहार मनाने गई है, गई है ना, ठीक है।
यस।
तो उनके गांव में उनके दादाजी रहते हैं, उनके ताऊजी रहते हैं और उनके बच्चे भी गांव में रहते हैं। तो आप इसमें से हमें बताएं कि जो उनकी आशा की जो चचेरी बहन थी, यानी कि उनके ताऊ जी की लड़की, उसका क्या नाम था?
मोना।
और उनके जो कज़न थे, यानी कि उनके चचेरे भाई, उनका क्या नाम था?
वैभव।
वैभव, ठीक है। और वहां पर उसकी दादी ने, आशा की दादी ने उसको गले से लगाया और उसको प्यार से क्या बुलाया था?
बेबी।
बेबी।
बेबी, ठीक है। तो आपको प्यार से क्या बुलाते हैं? आपका भी कोई नाम होगा, जैसे आशा को प्यार से उसने क्या बुलाया?
बेबी।
बेबी। तो आपको क्या नाम से बुलाते हैं घर में प्यार से? क्या बुलाते हैं?
मोनी।
और आप क्या बुलाते हैं?
पीहू।
पीहू, ठीक है। तो अच्छा, मेरे को एक बात और बताइए आप, जो छोटा परिवार था, है ना, जैसे आपके परिवार में पापा रहते हैं, मम्मी रहती हैं, भाई बहन है, तो उनको हम बोलेंगे छोटा परिवार या एकल परिवार। क्या बोलेंगे?
छोटा परिवार एकल
का परिवार या एकल परिवार।
एकल परिवार। और जिस परिवार में दादा दादी भी रहते हैं, ताऊ ताई भी उसी घर में रहते हैं, चाचा चाची भी उसी घर में रहते हैं, उनके बच्चे उसी घर में रहते हैं, वो एक ब... वो एक बड़ा परिवार होता है और उनको हम संयुक्त परिवार कहते हैं, जिसमें सभी घर के सदस्य मिलकर एक ही छत के नीचे रहते हैं। ठीक है, समझ आया?
यस
एकल परिवार और संयुक्त परिवार। एकल परिवार में कौन कौन होते हैं? मम्मी पापा, भाई बहन, ठीक है।
पापा भाई बहन
और संयुक्त परिवार में और कौन कौन सदस्य ऐड होते हैं?
चाचा चाची
दादी दादा
हम्म
दादा दादी
दादी भाई
हम्म
ताऊ ताई।
ताई।
ताऊ ताई, ठीक है, और उनके बच्चे। क्लियर इतना?
Yes sir.
Very good. अभी आपके सामने एक एक्सरसाइज है, इस एक्सरसाइज को आपने बुक में भी करना है और इस बुक की फिर फोटो खींच के कहाँ सेंड करनी है? स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप में, ठीक है। तो इसमें देखो पहली एक्सरसाइज क्या है, सही वाक्य पर टिक का निशान लगाए, ठीक है। जो सही वाक्य है, आपके सामने चार वाक्य दिए गए हैं, ये जो सही आपको लगता है कि ये जो सही बताया गया है इस वाक्य में, तो आपने टिक का निशान लगाना है। अगर वाक्य गलत है तो उस पर क्रॉस का निशान लगाना है आपने, ठीक है। तो पहला जो वाक्य है, दादी ने आशा को प्यार से मुन्नी कहा, सही है या गलत है?
सही गलत।
गलत।
गलत है ये। उसको प्यार से क्या कहा था?
बेबी।
बेबी।
बेबी। आशा के दादा दादी गांव में रहते हैं,
सही।
सही।
सही है ये। शिवानी के परिवार में चाचा चाची साथ रहते हैं,
सही।
सही।
शिवानी दिवाली मनाने गाँव नहीं गई।
सही।
तो ये एक्सरसाइज है, इसको आपने कॉपी में करना है और हमें सेंड करना है, ठीक है? तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, आशा परिवार के साथ, ठीक है? तो तब तक के लिए बाय बाय।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।